हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम Runge Kutta method for second, third and fourth order. इससे प्रीवियस वीडियो में हमने रुंजे कुट्टा मेथड्स का जो फोर्थ ऑर्डर था उस तरह से उससे क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं ये हम पढ़े हैं, और इसमें हम पढ़ रहे हैं second, third and fourth order से क्वेश्चन किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो एक एग्जाम्पल की हेल्प से हम सॉल्व समझेंगे। Given y dash equal to x square minus y, जहाँ पे गिवन कंडीशन जो है वो है y zero equal to one, and जब हमें फाइंड करना है y zero point one and y zero point two. Using Runge Kutta method of second order, third order and fourth order, यानी पहले सेकंड ऑर्डर से सॉल्व करेंगे, उसके बाद third order से सॉल्व करेंगे, उसके बाद फोर्थ ऑर्डर से, and compare result by original result, उसके बाद हम कंपेयर करेंगे रिजल्ट को ओरिजिनल रिजल्ट से। तो यहाँ पे गिवन देख, देखते हैं, गिवन वाई डैश बराबर एफ एक्स वाई, तो वाई डैश बराबर एफ एक्स वाई जो है वो एक्स, एफ एक्स वाई क्या है, x square minus y, and x zero बराबर क्या है जीरो एंड वाई जीरो बराबर क्या है वन, यानी एक्स जीरो बराबर जीरो पे वैल्यू दी हुई है, वाई जीरो बराबर वन। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स जीरो वाई जीरो पे वैल्यू हम जब पुट करते हैं तो एक्स जीरो बराबर जीरो एंड वाई जीरो बराबर वन दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जो फंक्शन है एक्स स्क्वायर माइनस वाई, इसमें वैल्यू पुट करते हैं एक्स जीरो की जब जीरो पुट करेंगे तो जीरो एंड वाई जीरो की वैल्यू जब हम वन पुट करेंगे तो वाई की वैल्यू वन पुट करेंगे तो माइनस वन, और हमारे पास दिया हुआ है एच बराबर जीरो पॉइंट वन जो कि डिफरेंस दिया हुआ है कि basically difference F zero point one और जीरो पॉइंट टू के बीच में जो डिफरेंस है वो क्या है हमारे पास जीरो यानी zero point two minus zero point one जो है वो जीरो पॉइंट वन जो कि एच है हमारे पास, तो ये दिया हुआ है। अब हम यूज कर रहे हैं Runge Kutta method of second order. Second order का रुंजे कुट्टा मेथड से किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे के वन जो है हमारे पास, के वन निकालने के लिए simple h f x zero y zero, तो एक्स फंक्शन याद रखना है, फंक्शन जो है वो है हमारे पास x square minus y square, और उसमें हम वैल्यू पुट करते जाते हैं। तो एक्स जीरो वाई जीरो पे निकालते हैं तो एक्स जीरो बराबर जीरो था और वाई जीरो जो था वो वन था, यानी एफ की वैल्यू जो चाहिए हमें जीरो एंड वन पे चाहिए। तो जीरो पे जब पुट करेंगे तो जीरो एंड वन पे पुट करेंगे तो माइनस वन, तो ये हो गया जीरो पॉइंट वन और ये हमारे पास जो वैल्यू थी वो हमारे पास माइनस वन, तो ये हमारे पास के वन बराबर आ गया माइनस जीरो पॉइंट वन, ये आ गया। उसके बाद हम के टू पे निकालते हैं, तो के टू जो होता है वो होता है f x zero plus h and y zero plus k. तो यहाँ से हमारे पास x zero plus h, x zero plus h क्या है हमारे पास, एक्स जीरो बराबर जीरो था और एच जो था वो था हमारे पास जीरो पॉइंट वन, तो एक्स जीरो प्लस एच हो गया हमारे पास Zero plus zero point one यानी कि जीरो पॉइंट वन हो गया। और सेकंड है हमारे पास वाई जीरो प्लस के, तो वाई जीरो क्या था हमारे पास, वो था वन, वाई जीरो जो दिया हुआ था हमारे पास वन दिया हुआ था, ये हो गया हमारे पास प्लस के, और प्लस के वन जो आया था वो था mine basically plus minus zero point one आया था, तो ये हो गया one minus zero point one जो कि जीरो पॉइंट नाइन, तो ये हो गया जीरो पॉइंट नाइन। अब इस पर हमने फंक्शन की वैल्यू निकाली तो ये आ जाएगी minus zero point zero eight nine, तो ये आ गया हमारे पास के टू। अब हमें वाई वन निकालना है, तो वाई वन जो है वो है y x zero plus h, जो कि हमारे पास किस तरह से दिया जाता है y at zero point one पे, क्योंकि x, x zero plus h जो है वो जीरो पॉइंट वन, तो इसको हम फॉर्मूला देते हैं। तो वाई बेसिकली वन बराबर जो होता है वो होता है y zero plus one upon two k one plus k two और एच, जैसे y zero plus h by two k one plus k two, ये जो होता है वो हमारे पास फंक्शन होता है, फॉर्मूला होता है। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पे एच नहीं होता, वन अपॉन टू ही होता है, simply one upon two k one plus k two, तो one upon two k one plus k two, तो ये हमारे पास वन आया था, वो आया था हमारे पास zero minus zero point one and k two आया था minus zero point eight nine. तो इनकी वैल्यू जब हम पुट करेंगे तो ये हो जाएगा वाई जीरो की वैल्यू तो हमारे पास वन थी प्लस वन अपॉन टू और ये आया था minus zero point one and minus, और ये आ गया हमारे पास जीरो पॉइंट बेसिकली प्लस होता पर माइनस में आया zero point zero eight nine, तो ये हो गया one plus one upon two और ये हो गया हमारे पास minus zero point one minus zero point zero eight nine, ये आ गया। और जब हमने इसको सॉल्व किया तो इसको सॉल्व करने पे हमारे पास आ जाएगा one minus zero point zero nine four five, तो ये हो जाएगा हमारे पास वाई एट जीरो पॉइंट वन पे जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी हमारे पास zero point nine zero five five. Basically इस टर्म की वैल्यू जो आएगी वो आएगी zero point zero nine five और ये नेगेटिव में आएगी, तो वाई एट जीरो पॉइंट वन पे आ गया हमारे पास zero point nine zero five five. Again taking, फिर से हमने एक्स वन, अब क्या इस बार क्या कर लिया हमने, सपोज कि इनिशियल कंडीशन जो है वो एक्स वन और वाई वन दिए हुए हैं, तो एक्स वन की वैल्यू जीरो पॉइंट वन पे दी हुई है, वाई वन की वैल्यू जो हमने निकाली है वो zero point nine zero five five in the place of x zero y zero and repeat the same process. उसके बाद सेम प्रोसेस जो हमने अभी रिपीट किया था वो, तो के वन के लिए हम निकालेंगे तो वो हो जाएगा h f x one y one बराबर h f at zero point one and zero point nine zero five five जो कि एक्स वाई वन की वैल्यू थी। इसको हमने सॉल्व किया तो सॉल्व करने पे हमारे पास सिंपली जो फंक्शन था वो वाई माइनस एक्स स्क्वायर है, इसमें पुट करना था हमें, तो sorry x square minus y है, एक्स स्क्वायर माइनस वाई, इसमें जब पुट किया तो हमारे पुट करने पे आ जाएगा minus zero point zero eight nine five five. K two जो है वो है h f x zero plus h and y one plus k, sorry x one plus k, x one plus h, तो एक्स वन प्लस एच क्या, एक्स वन क्या था जीरो पॉइंट वन प्लस एच जो हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, तो ये हो गया जीरो पॉइंट टू। तो ये zero point two and Y one जो था हमारे पास ये हमने निकाला था जो कि zero point nine zero five five था एंड के वन की वैल्यू ये आ चुकी है। इसको हमने सॉल्व किया तो सॉल्व करने पे H F zero point two and zero point eight one five nine five और वैल्यू को जब सॉल्व किया हमने फंक्शन में पुट करके तो ये आ गया minus zero point zero seven seven five nine five. तो के बराबर बेसिकली आ गया one upon two K one plus K two, जो कि हमारे पास इसको सॉल्व किया तो minus zero point zero eight three five seven. But Y two बराबर क्या होता है, वाई वन प्लस के, जैसे कि वाई वाई वन बराबर क्या था, वाई जीरो प्लस के, तो यहाँ पे वाई टू बराबर आ गया वाई वन प्लस के, तो ये हमारे पास आ गया। तो के की वैल्यू जो थी हमारे पास ये थी one upon two K one plus K two, तो यहाँ से आ गया zero point nine five zero zero minus zero point zero eight three five seven two five, जो कि ये वैल्यू आई थी। इसको सॉल्व किया तो हमारे पास आ गया वाई एट जीरो पॉइंट टू पे zero point eight two one nine two seven five, तो ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है। जब जबकि हम second-order का Runge Kutta मेथड निकालें तो वाई एट जीरो पॉइंट टू पे वैल्यू ये आ चुकी है। अब हम third-order देखते हैं। अब third-order से सॉल्व करते हैं Runge Kutta method of third order. Third order क्या होता है, उसमें हम हमारे पास सिंपली हम के वन निकालते हैं, के टू निकालते हैं, के थ्री निकालते हैं एंड के फोर निकालते हैं। के वन जो होता है वो होता है हमारे पास F H F X zero Y zero होता है। के टू जो होता है वो होता है H F X zero plus H and Y zero plus K one, और के थ्री जो होता है H F X zero plus H and Y zero plus K two, and K four जो होता है वो होता है H F X zero plus H Y two and Y zero plus K one Y two. तो ये होते हैं हमारे पास K one, K two, K three, K four. ये सारी वैल्यूज हम निकालते हैं तो सिंपली जब हम फंक्शन में वैल्यू पुट करते हैं एक्स जीरो वाई जीरो की वैल्यू जो कि हमारे पास जीरो जीरो दी हुई थी एक्स जीरो की और इसकी वन दी हुई थी, तो हम जब निकालते हैं एच की वैल्यू जो है वो जीरो पॉइंट वन है। ये सारी वैल्यूज पुट करते हैं हम इसमें तो हमारे पास ये आ जाता है कि एच की वैल्यू जो थी हमारे पास zero point one, X zero बराबर जीरो था और वाई जीरो बराबर वन था, तो ये हमारे पास आ जाएगा जीरो पॉइंट वन और फंक्शन जो था वो था हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस वाई। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस वाई में पुट किया तो एक्स स्क्वायर जो है हमारे पास बेसिकली जीरो का स्क्वायर माइनस वन, तो ये zero point one into minus zero point sorry minus one, तो ये हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट वन, ये हो जाएगा। फंक्शन जो है वो हमें याद रखना है Y minus sorry X square minus Y, तो ये हो गया हमारे पास। उसके बाद के टू जो था X zero plus H and Y zero plus K one, तो एक्स जीरो प्लस एच जो है वो zero zero plus zero point one, यानी ये जीरो पॉइंट वन ये हो जाएगा एक्स जीरो plus h and y zero plus k one, तो ये हो जाएगा एफ एक्स जीरो क्या था zero plus zero point one and y zero क्या था हमारे पास, वाई जीरो जो था वो था हमारे पास वन प्लस और के वन की वैल्यू क्या थी माइनस जीरो पॉइंट वन, तो ये हो जाएगा एफ एट ये हो जाएगा हमारे पास जीरो पॉइंट वन और ये हो जाएगा minus sorry zero point nine, ये हो जाएगा। तो जीरो पॉइंट नाइन ये हो गया। इसको जब हमने सॉल्व किया तो सॉल्व करने पे हमारे पास आ जाएगा zero point one, zero point one का स्क्वायर, सॉरी ये यहाँ पे सॉल्व किया तो ये आ जाएगा minus zero point zero eight nine. एक बात ध्यान रखने वाली बात है फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये दोनों वैल्यू हमने second-order में भी निकाली थी, ये दोनों वैल्यू second-order में भी निकाली थी। उसके बाद हम के थ्री निकालते हैं, third-order में के थ्री भी निकालते हैं, तो जो होता है F x zero plus h and y zero plus k two, जो कि हमारे पास h F at zero point one x zero plus h जो है वो जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, और वाई जीरो जो था हमारे पास वो हमारे पास वन दिया हुआ था और के टू की वैल्यू ये आई है, तो ये आ जाएगा हमारे पास zero point one zero point zero nine one. तो ये वैल्यू पुट की हमने फंक्शन में, तो ये आ जाएगा zero point one zero point one का square minus zero point nine one one. इसको सॉल्व किया तो ये आ जाएगा minus zero point zero nine zero one. तो इस तरह से हमारे पास के थ्री की वैल्यू भी आ चुकी है। अब के फोर की वैल्यू क्या है हमारे पास, h f x zero plus h by two and y zero plus k one by two. तो एच की value zero point one, x zero की वैल्यू जो जीरो थी प्लस एच बाई टू यानी zero point one by two, तो ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव का square minus y zero plus k one by two, ये के वन बाई टू, ये याद रखना है ये के वन बाई टू है ना कि k three by two, k one by two. Basically इसमें हम के, जब हम के वन निकाले तो के, सॉरी जब हम के टू निकाले तो के वन की हेल्प ले रहे थे, के थ्री निकाल रहे थे तो के टू की हेल्प ले रहे हैं, बट जब हम के फोर निकाल रहे हैं तो के फोर में के वन की हेल्प ले रहे हैं ना कि के थ्री की। तो ये जब हमने वैल्यू पुट की तो ये आ जाएगा हमारे पास minus zero point zero nine four seven five. जब ये हमारे पास वैल्यूज आ चुकी है हमारे पास k one k two k three k four की। तो Runge Kutta method of third order का जो होता है वो होता है, उसके लिए के जो होता है के होता है one upon six k one plus four k four plus k three, यानी के टू की तो हमें ज़रूरत है ही नहीं, के टू की ज़रूरत क्यों पड़ी, सिर्फ के थ्री निकालने के लिए। तो ये हो गया हमारे पास। तो one upon six k one plus four k four plus k three, values put की, वैल्यू पुट करने पे हमारे पास इनको वैल्यू पुट करके सॉल्व किया तो ये आ गया हमारे पास के बराबर minus zero point zero nine four eight five, ये आ चुका है। तो वाई वन बराबर आ गया हमारे पास, वाई वन जो है वो वाई जीरो प्लस के से डिनोट किया जाता है, तो वाई जीरो प्लस के जो यानी वाई वन जो है वो basically y x zero plus h जो कि y at zero point one पे है, तो ये आ गया जीरो पॉइंट, जब सॉल्व किया तो ये हमारे पास वाई जीरो क्या था हमारे पास वन था, one minus zero point zero nine four eight five, इसको सॉल्व किया तो हमारे पास आ जाएगा zero point nine zero five one five.
अब हमें वैल्यू निकालनी है एट जीरो पॉइंट टू पे, वाई की वैल्यू जीरो पॉइंट टू पे निकालनी है। तो अब हम ले ले, ले रहेंगे कि एक्स वन बराबर जीरो पॉइंट वन पे वाई वन की वैल्यू हमारे पास दी हुई है, वो दी हुई है zero point nine zero five one five और एच जो है वो जीरो पॉइंट वन है ही हमारे पास। In place of x zero y zero and replacing the and repeat same process, same process जो हमने अभी रिपीट किया था। तो के वन बराबर क्या हो जाएगा h f x one y one. तो वैल्यू पुट की हमने फंक्शन में, फंक्शन में वैल्यू पुट की, फंक्शन जो है हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस वाई है, ये ध्यान रखना है। इसमें हमने वैल्यू पुट की तो ये आ गई minus zero point zero eight nine five one five. K two में जब वैल्यू पुट की तो के टू क्या है h f x one plus h k one sorry y one plus k one. तो ये हमारे पास वैल्यू निकाली, एक्स वन प्लस एच जो, जो होगा जीरो पॉइंट टू होगा और वाई वन जो है हमारे पास जीरो पॉइंट नाइन जो आया था zero point nine zero five one five, y one और के वन जो ये आया हमारे पास, इसको ऐड किया हमने तो ऐड करने पे जो भी टर्म आएगी उसको हमने जब पुट किया तो ये आ जाएगा हमारे पास minus zero point zero seven seven five six three five. K three की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी h f x one plus h and y one plus k two. तो ये, ये वैल्यू हमने पुट की क्योंकि एक्स वन की वैल्यू नोन है, एच की वैल्यू नोन है, वाई वन की वैल्यू नोन है और के टू की वैल्यू ये रही है हमारे पास। तो ये सारी वैल्यू जब पुट की हमने तो हमारे पास ये आ जाएगा। के फोर की वैल्यू जब हम निकालते हैं तो h f x one plus h and y one plus k one by two. तो के वन की, के वन की वैल्यू ये हमारे पास यहाँ पे है और सारी वैल्यू एक्स वन की वैल्यू नोन है, वाई वन की वैल्यू नोन है, ये सारी वैल्यू फंक्शन में पुट की तो फंक्शन की वैल्यू पुट करने पे ये आ जाएगा हमारे पास के फोर। अब हमारे पास के बराबर क्या होता है one upon six k one plus four k four plus k three. तो ये वैल्यूज पुट की हमने तो हमारे पास के बराबर आ जाएगा minus zero point zero eight three seven eight nine two. तो ये हो गया हमारे पास। तो अब हमारे पास y की वैल्यू एट जीरो पॉइंट टू पे निकालनी है तो y की वैल्यू क्या होगी, y at one y at zero point one plus k. तो ये हो गया हमारे पास y at zero point one पे वैल्यू जो ये थी और के की वैल्यू ये आई थी तो ये आ गया हमारे पास। तो ये हमारे पास माइनस इसकी वजह से हुआ है, साइन की वजह से ये आ गया, तो माइनस करने पे ये आ गया zero point eight two one two four four nine. तो ये हमारे पास तब आ गए जब हमारे पास वैल्यू जो थी y at zero point two पे, ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है। अब हमें निकालना है forth-order से, जो कि forth-order से हम प्रीवियस वीडियो में पढ़ चुके हैं, Runge Kutta method of fourth-order. तो उसमें हम के वन निकालने के लिए क्या करते हैं, simply h f x zero y zero पे निकालते हैं और हमारे पास एफ एक्स वाई जो है वो याद रखना है, हमारे पास जो है वो है एक्स स्क्वायर माइनस वाई, ये फंक्शन है। इसमें हमने सिंपली पुट की एक्स जीरो की वैल्यू जो थी हमारे पास जीरो पे वन दी हुई थी, सॉरी वाई जीरो जो दिया हुआ था वो वन दिया हुआ था और एच की वैल्यू जो थी वो जीरो पॉइंट वन दी हुई थी। तो ये हो गया हमारे पास सारी वैल्यू जो इसमें पुट की हमने, तो ये हमारे पास आ गया माइनस जीरो पॉइंट वन। उसके बाद के टू जो निकालते हैं वो होता है h f x zero plus h y two and y zero plus k one by two. तो ये हो गया हमारे पास यहाँ पे के वन बाई टू, ये याद रखना है। तो ये हो गया हमारे पास zero point one f ये x zero plus h y two जो होगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव और y zero plus k one y two जो हो जाएगा जीरो पॉइंट नाइन फाइव। और इस पर जब हमने वैल्यू पुट की तो वैल्यू पुट करके सॉल्व किया तो आ जाएगा हमारे पास minus zero point zero nine four seven five. उसके बाद के थ्री निकालते हैं, तो के थ्री निकालने के लिए h f x zero plus h y two and y zero plus k two y two, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन जो कि एच की वैल्यू थी, ये हमारे पास जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा। और इस, इसको सॉल्व किया हमने के टू की वैल्यू पुट करके, सॉरी ये के थ्री के लिए, हाँ के टू की वैल्यू, के टू की वैल्यू जो कि यहाँ से आ चुकी है, यहाँ से वैल्यू पुट करके इसको सॉल्व किया हमने तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो इस पर ये टर्म जो है वो ये आ जाएगी, और जब हमने वैल्यू निकाली टोटल सॉल्व करके फंक्शन में तो ये आ जाएगी हमारे पास। जब ये सारी वैल्यू आ चुकी है तो उसके बाद के फोर निकालते हैं। के फोर जो होता है वो होता है h f x zero plus h and y zero plus k three, जो कि हो जाएगा हमारे पास minus zero point zero eight nine. Simply जैसे ये था एक्स जीरो प्लस एच यानी कि zero plus zero point one and y zero जो था वो था हमारे पास वन प्लस के थ्री जो था ये term in minus zero point zero nine five five zero one two five, इसमें पुट की तो हमारे पास पुट करने पे आ जाएगा minus zero point zero eight nine four nine eight seven, ये वैल्यू आ चुकी है। अब यहाँ पे हम के जो होता है वो के किस तरह से निकालते हैं Runge Kutta मेथड के foth-order में, वो होता है one upon six k one plus two k two plus two k three plus k four. तो ये वैल्यू सारी पुट की k one k two k three k four की वैल्यू पुट करके जब हमने सॉल्व किया तो ये सॉल्व करने पर आ जाएगा minus zero point zero nine four eight three seven two. Basically ये आ चुका है हमारे पास। तो हमारे पास अब वाई वन जो हो गया वो हो गया y at x zero plus h, तो ये हो गया y at zero point one, क्योंकि एक्स जीरो बराबर जीरो था, एच जो था जीरो पॉइंट वन था, तो जो वो होता है हमारे पास वाई जीरो प्लस के, तो वाई जीरो जो वन और प्लस के की वैल्यू ये रही हमारे पास के की वैल्यू, तो ये पुट की हमने तो ये हो गया माइनस जो sorry zero point nine zero five one six two seven. उसके बाद again taking x one, x one बराबर जीरो पॉइंट वन ले लिया, वाई वन बराबर zero point nine zero five one six two seven ले लिया in place of x zero y zero and repeat the same process. तो के वन बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा h f x one y one बराबर हो जाएगा, ये हो गया इसको वैल्यू पुट की एक्स वन और वाई वन की और एच की वैल्यू फंक्शन में, तो ये आ जाएगा हमारे पास minus zero point zero eight nine five one six two. K two की वैल्यू निकालने के लिए h f x one, x one जो कि हमारे पास ये रहा हमारे पास, एच की value zero point one upon two, h की वैल्यू जो थी वो जीरो पॉइंट वन थी तो zero point one upon two, और y one plus k one की वैल्यू जो थी वो आ गई हमारे पास ये वाली टर्म और अपॉन टू, तो और उसको सॉल्व किया हमने फंक्शन में पुट करके तो ये आ जाएगा। इस तरह से के थ्री के लिए हमने h f x one plus h y two and y one plus k two y two function में पुट करके हम वैल्यू सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा। के फोर के लिए h f x one plus h and y one plus k three के लिए जब हम पुट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो यहाँ से हमारे पास फिर के बराबर क्या होगा, one upon six k one plus two k two plus two k three plus k four, ये सारी वैल्यूज पुट की हमने फंक्शन में k one k two k three k four की, तो ये आ जाएगा हमारे पास। और वाई एट टू पे जो आ गया वो आ गया y one plus k, तो zero point eight two one six nine five ये आ चुका है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स हमारे पास जो इसमें हमें क्या करना है, अप्रोक्सीमेट मेथड जो हम ये निकल चुके हैं। अब हमें इनको कंपेयर करना है ओरिजिनल मेथड से या ओरिजिनल सॉल्यूशन से। तो ओरिजिनल सॉल्यूशन किस तरह से निकाला जा सकता है, वाई डैश बराबर क्या है, x square minus y. Basically y dash बराबर है एक्स स्क्वायर माइनस वाई, तो ये इसको लिख सकते हैं हम d y upon d x equal to, और ये हो जाएगा हमारे पास प्लस, सॉरी वाई को इधर ला रहा हूँ मैं, y equal to x square. अब ये, ये जो एक डिफरेंशियल इक्वेशन है इसकी फॉर्म क्या है हमारे पास, d y upon d x plus p y equal to q, जहाँ पे पी और क्यू जो होते हैं वो एक्स के फंक्शन होते हैं। ये हमारे पास लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होती है और फर्स्ट ऑर्डर। ये हमारे पास उस कंडीशन में इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो होता है वो होता है e to the power p dot d x. अगर इसमें देखें तो पी बराबर क्या है, इस इक्वेशन में देखें तो वन डॉट कर सकते हैं, तो पी बराबर जो है वो वन है। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो आ गया वो आ गया e to the power one dot d x, basically e to the power x. ये हमारे पास इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया। अब हमारे पास हमें इसका फाइनल सॉल्यूशन जो होता है वो होता है हमारे पास y dot integrating factor equal to, और ये होता है इंटीग्रेशन ऑफ क्यू जो इधर राइट हैंड साइड में था वो x dot integrating factor of d x. तो ये हो गया हमारे पास क्यू एक्स क्या है यहाँ पर x square e to the power x, ये हो गया हमारे पास, और ये डी एक्स यानी हमारे पास y dot e to the power x बराबर ये आ गया हमारे पास। जब इसको सॉल्व करेंगे y dot e to the power x, तो इसको यू डॉट वी रूल से सॉल्व कर सकते हैं हम। तो एक्स स्क्वायर को छोड़ा, इंटीग्रेशन ऑफ क्या है तो e x minus derivative of this term x square जो कि फर्स्ट टर्म जो छोड़ी थी हमने, ये integration of e to the power x जो कि सेकंड जो हमने यहाँ पे इंटीग्रेशन किया वो इंटीग्रेशन यहाँ d x of d x. तो ये हो गया हमारे पास x square e to the power x minus, और ये हो गया हमारे पास इसका जब डेरिवेटिव किया तो two x e to the power x. तो ये हो गया हमारे पास x square e to the power x minus two, और ये हो गया x e to the power x. अब इसको हम इंटीग्रेशन करते हैं फर्स्ट डॉट सेकंड रूल से, तो ये हो गया x square e to the power x minus two, और ये हो जाएगा हमारे पास एक्स को छोड़ा ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन किया, जैसे इसमें क्या था ये माइनस ये d over d x of x dot integration of e to the power x d x d x. तो ये हो गया हमारे पास x square e to the power x minus two, और ये हो जाएगा x e to the power x और ये minus d over d x of x बराबर वन हो जाएगा। E to the power x का integration e to the power x आएगा, फिर से इंटीग्रेशन किया इसका, तो ये हो जाएगा हमारे पास x square e to the power x minus two X e to the power x minus two e to the power x, या हम या इसमें e to the power x common ले लें तो x square minus two x minus two e to the power x, तो ये आ गया हमारे पास प्लस सी जो कि कांस्टेंट है, तो y dot e to the power x बराबर आ गए, तो y बराबर आ गए हमारे पास x square minus two x minus two plus c e to the power x. और गिवन कंडीशन क्या थी, y एट जीरो पे जो था वो था वन, तो वो पुट करते तो वन इक्वल टू जीरो जीरो, ये हो गया माइनस टू प्लस और ये हो गया हमारे पास c, e to the power sorry minus x हो जाएगा, ये सी हो गया, तो सी बराबर बेसिकली हमारे पास आ गया यहाँ से थ्री। जब सी बराबर यहाँ से हमारे पास थ्री आ चुका है तो यहाँ से हम यहाँ से निकाल सकते हैं y बराबर x square minus two x minus two and ये हो गया plus three e to the power minus x. अब हम यहाँ पे x की वैल्यू अगर जीरो पॉइंट टू पुट करें तो x की वैल्यू जीरो पॉइंट टू पुट करने पे जो सोल वैल्यू आएगी, यह आपको खुद करना है फ्रेंड्स। X की वैल्यू जीरो पॉइंट टू पुट करने पे जो वैल्यू आएगी उसको कंपेयर करना है फर्स्ट ऑर्डर से जो वैल्यू आई थी बेसिकली इससे जो वैल्यू आई थी ये, उसके बाद जो third-order जो था, third-order ये था हमारे पास जो third-order से हमने निकाली थी eight point zero point eight two one, and जो forth-order से निकाली थी zero point eight two one one two six nine five. Basically अगर आप थर्ड और forth-order से देखें तो काफ़ी नियर, नियर अबाउट वैल्यू है zero point eight two one two six, zero point eight two one two four के बाद चेंज होती है। वहीं अगर हम third-order पे बात करें तो third, third-order zero point eight two one nine यानी पहले ही चेंज हो जाती है एट टू वन पे। तो जैसे जैसे ऑर्डर बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकलती आ रही हैं। तो इस तरह से जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं करेक्ट किस तरह से हम रंजे, Runge Kutta मेथड के first order, second-order, third-order and forth-order से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ये हमने इस वीडियो में देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम Runge Kutta method for simultaneous first order differential equation. Thank you friends.